मूवी की शुरुआत में देखते हैं जहां पाँच हज़ार साल पहले का वक्त दिखाया जाता है। वहीं सभी लोगों पर एक जालिम राजा का कब्जा होता है। वो सभी लोगों पर बहुत अत्याचार करता है। वो सभी लोगों को गुलाम बनाकर उनसे खुदाई करवा रहा होता है। दरअसल उसे इटेनियम नाम का एक धातु की तलाश थी। वो राजा उस धातु से एक ऐसा ताज बनाना चाहता था जो जादुई ताकत दे सके, जिससे वो पूरी दुनिया पर राज कर सके। एक मजदूर को खुदाई के दौरान उसे इटेनियम नाम की धातु मिल जाती है। राजा उस इटेनियम से एक ताज बनवा लेता है। वहीं पर एक छोटा लड़का होता है जो सभी को समझाता है कि हमें इस राजा के खिलाफ़ बगावत करनी चाहिए, ये हम पर अत्याचार करता है, इस खिलाफ़ हमें लड़ना चाहिए। राजा को जब इस बात का पता चलता है तो वो उसे मारने का हुक्म देता है। जैसे ही गुलाम लड़के को मारने वाला होता है वैसे ही लड़का गायब हो जाता है और वो छह देवताओं के बीच में पहुंच जाता है। देवताओं को उस लड़के का साहस देखकर बहुत खुश हो गए होते हैं। उससे कहते हैं, हम तुम्हें ऐसी ताकतें देंगे, जब तुम सज़ाम बोलोगे तब तुम्हारे अंदर हम सभी की शक्तियाँ आ जाएंगी, जिससे तुम उस जालिम राजा को आसानी से हरा सकते हो। जैसे ही लड़का सज़ाम बोलता है उसके अंदर बहुत सारी ताकतें आ जाती हैं और वो पहुंच जाता है उस राजा के पास। राजा के ताज पहनने से पहले ही लड़का पूरे शहर को तबाह कर देता है। इसके बाद कहानी प्रेजेंट टाइम में आती है, जहां उसी शहर को एक बड़े से गैंग ने तबाही मचा रखी होती है। वो लोग भी सभी लोगों पर अत्याचार कर रहे होते हैं, लूट मार कर रहे होते हैं। इस गैंग के लोगों को वही ताज चाहिए होता है जो राजा पाँच हज़ार साल पहले बनवाया था। जहां हम एड्रियाना नाम की एक लड़की को देखते हैं, वो भी इस ताज की खोज में होती है। एड्रियाना का काम होता है हिस्ट्री के बारे में जानकारी निकालना। वहीं एड्रियाना एक गुफा में जाती है जहां उसे वो ताज मिल जाता है। वहीं एड्रियाना के साथ उसका साथी होता है जिसका नाम इस्माइल होता है। वहीं इस्माइल के सभी साथी आ जाते हैं। इस्माइल उस गैंग का साथी होता है जो लूट मार कर रहे होते हैं। वहीं इस्माइल के सभी साथी आ जाते हैं और एड्रियाना पर हमला कर देते हैं। वहीं एड्रियाना को नीचे कुछ लिखा हुआ दिखता है। वो जब उसे पढ़ती है तब वह लिखा होता है सज़ाम। ये बोलते ही वहाँ Blackadam आ जाता है और वो सभी गैंग के लोगों को मार देता है। लेकिन इस्माइल मरने का नाटक करने के कारण बच जाता है। वहीं Blackadam एड्रियाना को कुछ नहीं करता है क्योंकि Blackadam उसी के कारण आज़ाद हुआ होता है। बाहर कुछ लोग खड़े होते हैं और वो Blackadam पर हमला कर देते हैं। Blackadam पर वो लोग जिस मिसाइल से हमला किए होते हैं दरअसल वो उसी धातु से बना होता है जिससे ताज बना है। Blackadam को उस मिसाइल के फटने के कारण गहरी चोट लगी होती है जिससे वो बेहोश हो जाता है। ये धातु Blackadam की कमजोरी भी होती है। जहां एड्रियाना Blackadam को अपने घर ले जाती है, वहीं होश आने पर Blackadam एड्रियाना के बेटे से मिलता है। वहीं उसका बेटा कहता है, आप कई सालों से कैद में थे और अब आज़ाद हो चुके हैं, हमारे शहर पर अब गुंडों का कब्जा है, आप हमारे शहर को बचाएंगे ना। Blackadam को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
वो कहता है कि कई साल पहले ये मेरा शहर था, अब नहीं, मुझे इस शहर में और इस शहर के लोगों से कोई मतलब नहीं है। और वो बाहर शहर को देखने लगता है। वहीं हम देखते हैं एक लेडी को जो बाहर से इस दुनिया में आने वाले हीरो और विलन को कंट्रोल करना होता है उसका काम। जहां देखते हैं वो लेडी एक सुपर हीरो हॉकमैन से बात कर रही होती है। उसे blackadam के बारे में बताती है। वो कहती है अगर वो गुस्से में आ गया तो वो पहले की तरह ही तबाह कर देगा सब कुछ, तुम्हें उसे रोकना होगा। हॉकमैन अपनी टीम के साथ उसे रोकने के लिए रवाना हो जाता है। blackadam को पकड़ने के लिए उसमें कई सारे सुपर हीरो होते हैं। इसके बाद उस गैंग के लोग ताज को लेने एड्रियाना के घर पर जाते हैं। वहीं blackadam आकर सभी को ख़त्म कर देता है। उस गैंग के कुछ लोगों से blackadam लड़ ही रहा होता है, तभी वहां हॉकमैन की टीम आ जाती है और वो blackadam पर हमला कर देती है। blackadam सभी लोगों को हराकर चला जाता है। वहीं हॉकमैन की टीम एड्रियाना से मदद मांगने जाती है। एड्रियाना भी मान जाती है, उन्हें blackadam के पास ले जाती है ताकि दोनों अपना मामला सुलझा सके। वहीं इस्माइल एड्रियाना के बेटे को किडनैप कर लेता है। उसका बेटा भी चालाकी से एड्रियाना को कॉल करके सब बता देता है। एड्रियाना दोनों से मदद मांगती है और उसके बेटे को सब ढूंढने के लिए सब निकल जाते हैं। वहीं पता चलता है कि एड्रियाना के बेटे को इस्माइल ने रेगिस्तानी जगह पर छुपाया होता है। वहीं सब पहुंच जाते हैं। इस्माइल बताता है कि शहर में जो गैंग है उस गैंग का लीडर मैं ही हूँ। इस्माइल एड्रियाना के बेटे को गन पॉइंट पर रखकर ताज मांगता है। एड्रियाना ताज को दे देती है, लेकिन इस्माइल गोली चला देता है। लेकिन blackadam उसे बचा लेता है और इस्माइल को जलाकर उस जगह पर ख़त्म कर देता है। वहीं blackadam हॉकमैन से कहता है, पाँच हज़ार साल पहले जो लड़का उस जालिम राजा के खिलाफ बगावत किया होता है वो मैं नहीं, मेरा बेटा था। मेरे बेटे के गायब होने पर उस राजा ने मुझे और मेरी पत्नी को पकड़कर बुरी तरह मारा, जिससे मेरी पत्नी की भी मृत्यु हो गई। वहीं मेरे पास मेरा बेटा आता है और वो अपनी पूरी पावर मुझे दे देता है। उसी समय राजा के लोग हमला कर देते हैं। मैं तो बच जाता हूँ पावर्स के कारण, लेकिन मेरा बेटा मारा जाता है। अपने बेटे को मरता देख मुझे गुस्सा आ गया और देखते ही देखते सारा शहर ख़त्म हो गया। इसके कारण मुझे देवताओं ने उस गुफा में कैद कर दिया और blackadam अपनी शक्तियों को कंट्रोल ना कर पाने के कारण हॉकमैन की मदद से खुद को पानी के अंदर बुरी तरह कैद करवा लेता है ताकि वो कभी बाहर ना निकले। वहीं देखते हैं जहां इस्माइल हेल में पहुंच गया होता है। दरअसल उसे मालूम था कि ताज को हाथ में लेकर अगर उसे कोई मार देता है तो वह हेल में जाकर शैतान से मिल सकता है और शैतान से उसे अपनी पावर्स मिल जाती हैं, जिससे अब वह इंसान ना रहकर सबाक बन चुका होता है। हेल से बाहर आकर सबाक चारों तरफ तबाही मचा देता है। वहीं हॉकमैन की टीम आ जाती है और उसे सबाक से लड़ने लगती है। सबाक उनसे बहुत पावरफुल होता है, उससे जीतना मुश्किल था, इसलिए वो जानते थे कि इसको लड़ने के लिए blackadam को ही बुलाना पड़ेगा।
वो लोग मिलकर टेलीपैथी के द्वारा blackadam को आज़ाद कराते हैं कैसे भी करके। blackadam वहाँ आ जाता है। blackadam और सबाक के बीच में ज़बरदस्त लड़ाई होती है। blackadam आखिर में सबाक को बीच से चीर कर ख़त्म कर देता है। इसके बाद सब लोग खुश हो जाते हैं और उस गैंग का कब्जा भी हट जाता है पूरी तरह से। सब लोग blackadam को अपना मसीहा मानने लगते हैं। वहीं हम देखते हैं पोस्ट क्रेडिट सीन में जहां blackadam उसी लेडी से बात कर रहा होता है और ये दोनों को बात करते ही blackadam को गुस्सा आ जाता है और वह उस स्क्रीन को जला देता है। वहीं हम देखते हैं उसके पीछे सुपरमैन होता है और सुपरमैन blackadam से कहता है कि हमें बैठकर बात करना चाहिए और ये मूवी इधर एंड हो जाती है।